दोस्तों आप सभी के लिए खुश खबरी हैं नहीं आपको अस्पिताल जाना पड़ेगा नहीं सर्जिरी के लिए जाना पड़ेगा अपने घर बैठकर आप बड़े से बड़े बिमारियों का एलाज, एक्यू प्रेशर, होम आयवरेदा एवं एक्ससाइस से आप कर सकेंगे डॉक्टर दरवेश जी ने दो साल की कड़ी मेहनत के बाद 51 बिमारियों के साथ 26 कंटे की होम ट्रीप्नेंट, एवं ट्रेनिंग, आप डीविडीज, एव 24 जीबी का पेंड्राइव के माध्यम से ऑनलाइन आमाजान पर खरीदने के लिए उपलब्द है माई हेल्थ इन माई हैंड इंग्लिश आव हिंदी किताब 51 तथा 101 बिमारियों के इलाज के साथ ऑनलाइन आमाजान पर उपलब्द है दोस्तों अब आप बिना दवाई के बिना अस्पिताल जाए घर बेटे अपना इलाज खुद करिए डारेक्ली किताब, डीवीडी तथा पेंट्राइप पाने के लिए वाच्च अप करें इस नंबर पे 882666303 धन्यवाद दोस्तों मैं डॉक्टर दर्बेश साब सभी का स्वागत करता हूँ मेरे यूटूब चैनल फ्रीडम फ्रम होस्पिटाल में आज दोस्तों हम जानेंगे कड़ूए करेले के मिठे फायदे दोस्तों सबको पता है कि हरी सबजियों के बीच आकरसित करने वाला करेला स्वाद में भी भले ही कड़ूआ लगता हो लेकिन इस से होने वाले फायदे जरूर मिठे होते हैं क्या आप जानते हो दोस्तों करेले से स्वास्तियों को होने वाले इन लाप के बारे में अगर आप जानोगे समझोगे और अमल मिलाओगे तो आपका जिंदformation बदल जाएगा आपको डाइबेटिस पेट की समस्या कब्च की समस्या आपका जैसे ग्यास बनती है इस सारी प्रॉब्लिम सॉल्व हो जाएगा उसके सासाथ अगर आपको आस्तमा रहता है जॉइंट में पेन रहता है तो भी दोस्तों इससे फाइदा होने वाला है तो मैं आपको बताने वाला हूँ करेले का ओ आठ फाइदा जो जानकर आप हैरान रह जाओगे नमबर एक करेले में फस्परस परियप्त मात्रा में पाया जाता है यह कफ कब्ज और पाचन संबंदी समस्या को दूर करता है इसके सेबन से भोजन का पाचन ठीक तरह से होता है और भूग भी दोस्तों खुल कर लगती है याने जिससे भी भूग की समस्या है याने उसको भूग नहीं लगती है जो बच्चों को भूग नहीं लगती है लड़कों को भूग नहीं लगती है लड़कियों को भूग नह या फिर एक ग्लास पानी और उसमें 10 to 20 ml तक का आप जूस ले लिजे, ताजा जूस मिला के पीओ, जिससे ये कड़वा भी ने लगेगा और आराम से आप कमफ़र्टिबली इसको पी भी पाऊगे, दुसरा, आस्तमा की सिकायत होने पर करेला बेहत फाइदाबंद होता है, द करेले का रस से बन करना अच्छा होता है, जिससे लंबे समय तक ये बिमारी आपको नहीं छूपाती है, करेले का जूस पीने से, दोस्तों, आपकी लिभर भी मजबूत होती है, और अगर आपको फैटी लिभर है, लिभर सोरियस इस हो गयरा है, तो आपको बिलकुल इसका फ्रेश जूस आपको दोस्तों पीनी चाहिए, और लिभर की हर समस्या इस से दोस्तों खतम हो जाता है, याने फैट फ्री लिभर अगर आपको चाहिए, ताजा लिभर अगर आपको चाहिए, तो आपको ताजा करेले की जूस दोस्तों, प्रति दिन से बन करनी चाहिए, औ और हर रोज आपको प्राणायम करनी चाहिए और आपको ब्रीधिंग एक्सेसाइज करनी चाहिए लिभर का पॉइंट नंबर तेईस जो आकी प्रिशर में बताया हूं उसको सुभा से रात के अंदर कम से कम चार बार 50-50 बार दबानी है तिन बार तो खाना खाने के पहले एक इसका अगर सेबन करते हो तो आपके अंदर की रोख प्रतिरोख्यमता याने इम्मिनिटी सिस्टम काफी तेज यति से बढ़ता है और किसी भी प्रकार का संकरमन आपका ठीक हो जाता है याने अगर आपको सिजनल फ्लू से अगर बचना है अगर आपको चिकेन गुनिया ड नियमित रूप से ले सकते हो उल्ठी दस्त या हैजा हो जाने पर करेले के रस में काला नमग मिला कर दोस्तों पीने से तुरंद आराम मिलता है जलोदर की समस्या होने पर भी दो चमच करेले का रस पानी में मिला कर पीने से दोस्तों लाब होती है लक्वा और पारलिसिस मे भी करेले का बहुत कारगर उपाय है इसमें कच्चा करेला खाना रोगी के लिए लाब जनक होता है मगर आप क्वांटिटी कम दीजिएगा क्योंकि इससे ब्लड पेशर अगरा भी थोड़ा बढ़ने का खतरा रहता है पारलीसिस पेशेंट को इसलिए लो डोस से सुरू करें उन्हें आप जूस भी दे सकते हो या कच्चा करेला खाने दे सकते हो अगर वो चबा के खा पाते हैं तो ऐसा करो अगर नहीं तो फिर जूस में 5-7 टाइम सा पानी मिला कर आप मॉनिंग में एक बारी दे सकते हो और 12 एक बज़े भी थोड़ा सा दे सकते हो डिपेंड करता है कि उनके हालत कैसी है वो अपने सोच भूस से आप अपना क्वांटिटी तै करिएगा खून साप करने के लिए करेला अमृत के समान है मधूम है यानि डाइबिटीस के लिए तो सब को पता है इसकी लाब बताने की ज़रूत नहीं है जो करेल का जूस भी लोग है तब भी आपको लाब होगा अगर आपको कुर्मी की सिकायत है मधूम है हमेसा रहती है काफी हाई इसमें रहते हो और आपका उपर इंसुलीन हो गरा काम नहीं करता है तो आप दोस्तों गाजर के रस के साथ करेले का रस सेम सेम कॉंटिटी भी लेकर औ आपको ब्रीधिंग, प्राणायम, आसन, मौनिंग वाक कुछ भी नहीं छोड़नी चाहिए और मैं जो आपको क्लापिंग थराभी बता है हूं मेरी क्लापिंग थराभी का वीडियो भी देखिएगा और मेरी ब्रीधिंग टेक्निक वाली वीडियो भी देखिएगा इसको फॉलो के रिए 15 मिनिट आपको क्लापिंग ठरापी करनी है और आपका जो ब्रीधिंग है ये दिन को 200 लाप कम से कम करनी है सुभा सो बार और साम सो बार ऐसा करके भी कर सकते हो तो इसका लाब आपको दोस्तों होगा इसके साथ साथ जो नेचुरल चीजे हमारे कीचेन में अ दवाई नहीं खाना है और अवेड करना है इस सब चीजों को अगर आगे लेना है तो दोस्तों हम कीचेन को पहचाने हमारे आइरवेद को पहचाने हमारे नेचुरल थेरापी को पहचाने एक्विप्रेशर को योगा उगेरा को सब को पहचानो करो तभी आपको दोस्तों म जय हिंद, जय भारत!